नमस्कार दोस्तों, मैं रविरंजन और आप सभी का MakeIAS के प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर एमसीक्यू जो कि सितंबर 2023 पर आधारित रहेगा। दोस्तों अभी तक आप लोगों ने MakeIAS के प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो MakeIAS के प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। और ये चैनल आप सभी के लिए RO/ARO एग्जाम के साथ साथ UPPCS या जितने भी स्टेट पीसीएस हैं वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और क्लासेस करवाता है। तो आइए इस क्लास की हम लोग जो है शुरुआत करते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन आप सभी के लिए काफी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर वन आप सभी के सामने कि निम्नलिखित में से कौन एक टेनिस खिलाड़ी नहीं है, ठीक है। ऑप्शन ए रोहन बोपन्ना और बी आपका जो है नेपा नेमार जूनियर और सी आपका जो है मैथ्यू एबडेन और डी आपका जो है राजीव राम। क्या इसका आंसर सही होगा? जल्दी से बताएं कमेंट करके, कौन प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी नहीं है, ठीक है। तो आपको याद होगा कि जो नेमार जूनियर हैं ये आपके, ठीक है, प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी नहीं है, ठीक है। ये जो है आपके, ठीक है, फुटबॉलर हैं, ठीक है, फुटबॉलर हैं और इन्होंने सबसे ज्यादा गोल किया है, ठीक है, सबसे ज्यादा इन्होंने गोल किया है। तो पहला आंसर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। और इन्होंने जो है पेल नाम के जो प्लेयर हैं फुटबॉलर उनको पीछे छोड़ दिया है और ये फर्स्ट नंबर पर चल रहे हैं। तो बी इज राइट आंसर, ठीक है। और आपको मैं बता दूं कि जो रोहन है वो रोहन आपके जो है आपके अमेरिका, ठीक है, अमेरिका के, ठीक है, America open, America open tennis के प्लेयर हैं, ठीक है। ये आपका जो है रोहन वो आपके अमेरिका ओपन टेनिस के प्लेयर हैं। और इसी के साथ साथ जो राजीव राम है जो कि जो सैलीसवर ने इनको जो है, है ना, इसी जोड़ी को जो है इनको हराया था और ये भी जो है अमेरिका के ओपन टेनिस प्लेयर के रूप में है, ठीक है, ओपन टेनिस, ठीक है, खिलाड़ी हैं।
ठीक है, तो आपको इसको भी ध्यान में रखना है। बी आंसर आपका इसका सही है। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, क्वेश्चन नंबर टू, ध्यान से देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा देश 19 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? ऑप्शन ए दक्षिण अफ्रीका, बी ब्राजील, सी चीन या डी कनाडा। क्या इसका आंसर सही होगा? जल्दी से बताएं। आप में से कई सारे बच्चों का कमेंट था कि सर इंग्लिश वाला जो पोर्शन है दिखाई नहीं देता है, तो मैं आप दोनों पोर्शन आप देख सकते हैं, बाइलिंगुअल है क्लास। ठीक है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि ब्राजील आंसर जो है आपका सही होगा। ठीक है, बी आंसर आपका सही होगा। ठीक है, और ये जो है आपको याद होगा कि 18वां जो शिखर सम्मेलन हुआ था, है ना, 18वीं जो शिखर सम्मेलन जी ट्वेंटी का हुआ था वो कहां पे हुआ था? वो आपका न्यू Delhi में हुआ था। तो इसको भी आपको जो है ध्यान में रखना है, 18वीं न्यू Delhi में, और जो 19वीं होगा वो आपके कहां पे? तो ब्राजील में होगा। ठीक है, और ब्राजील के राष्ट्रपति कौन है? लुइस इनासियो लू डी सिल्वा, जो कि ये टी जी ट्वेंटी समूह की अध्यक्षता करेंगे। ठीक है, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, बी इसका आंसर सही है। सेकंड क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान दीजिएगा कि हाल ही में किस देश में एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक 19वीं बैठक, ठीक है, का आयोजन किया गया था? कहां पे किया गया था? ऑप्शन ए बेटा, है ना, तुर्की, बी जापान, सी भारत और डी संयुक्त अरब अमीरात। क्या इसका आंसर सही होगा? बता सकते हैं क्या इसका आंसर सही होगा? बिल्कुल आपको 30 सेकंड में आपको उत्तर स्पष्ट कमेंट में आपको लिखना होगा। बिल्कुल आपका ये आंसर आपका सही है, टर्की, टर्की। ठीक है, ये आंसर आपका सही है, क्योंकि भारतीय जो तटरक्षक बल है, ठीक है, उसने 5 से लेकर 8 सितंबर 2023 तक इस्तांबुल तुर्की में एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की उन्नीसवीं बैठक में भाग लिया था। और ये आपका जो है मल्टीपल स्टेज के रूप में काम करता है और इसकी शुरुआत जो हुई थी नवंबर 1919 में इसकी शुरुआत हो चुकी थी, जिसमें भारतीय तट रक्षक बल के द्वारा जो है समुद्री डाकू जहाज एम वी अल्रो रेनमो को जो है पकड़ने के लिए इन्होंने जो है पहली बार जापानी पहल का एक हिस्सा इन्होंने भारतीयों को भी बनाया था। याद आपको यह भी करना है कि इसका जो अंतिम संस्करण है वो 2022 में नई Delhi में जो है आयोजित किया गया था। तो ये पॉइंट एग्जाम के पॉइंट से काफी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। बेटा अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, ध्यान दीजिएगा कि सितंबर 2023 में।
ठीक है, 2023 में किस राज्य की कमी जो कैबिनेट है उन्होंने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए एक पेंशन और ओबीसी दर्जों को मंजूरी दी थी? ये क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है क्योंकि ट्रांसजेंडर से संबंधित है। ठीक है, और ऑप्शन ए केरल, बी तमिलनाडु या सी तेलंगाना या डी झारखंड। क्या इसका आंसर सही होगा? आप कमेंट के माध्यम से जल्दी से बताएं। ठीक है, और क्या इसका आंसर होगा आप ही जल्दी से कमेंट करके बताएं। और बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग कि डी आंसर आपका सही होगा। ठीक है, झारखंड के द्वारा यह पहल स्टार्ट किया गया है और ये क्या है कि यहां पे ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए पेंशन और ओबीसी, ठीक है, दो बातों को ध्यान में रखना है, पेंशन और ओबीसी जैसी जो है मंजूरी दी गई है। और ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर जो व्यक्ति अब जो है मुख्यमंत्री राज्य किसके द्वारा, तो मैं लिख देता हूं कि मुख्यमंत्री, ठीक है, मुख्यमंत्री राज्य सामाजिक, ठीक है, सामाजिक सुरक्षा सुरक्षा पेंशन योजना, ठीक है, मुख्यमंत्री राज्य सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना, ठीक है, इनकी इसके तहत जो है जो ट्रांसजेंडर है उनको हजार रुपए दिया जाएगा। और ये क्या होगा, ये आपका जो है प्रत्येक मंथ मिलेगा, है ना, मासिक दिया जाएगा, ये जो है वित्तीय सहायता दिया जाएगा। तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। और कहां पे, तो झारखंड में शुरू किया जा रहा है। ठीक है बच्चा, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि काफी इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में किस बैंक ने नेशन फर्स्ट ट्रांजिट कार्ड, यानी कि देश का पहला ट्रांजिट कार्ड के लॉन्च किया था, कौन सा बैंक था? ठीक है, आईसीआईसीआई बैंक, बी आपका है बैंक ऑफ इंडिया, सी आपका जो है भारतीय स्टेट बैंक, या डी आपका केनरा बैंक। ठीक है, क्या इसका आंसर सही होगा बता सकते हैं? जल्दी से आप बताएं ताकि मैं बता सकूं कि ये कार्ड जो होगा कि देश का पहला ऐसा ट्रांजिट कार्ड है जिसको आप जो है मेट्रो में, बस में या पार्किंग चार्ज जैसे पेमेंट करता है उसके लिए जो है आप डिजिटली भुगतान टिकटिंग के लिए ये अनुमति देता है। और आपको मैं बता दूं कि कौन सा बैंक है, तो ये आपका देश का पहला बैंक है, वो है आपका एसबीआई, भारतीय स्टेट बैंक, ठीक है, या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो ये आंसर आपका सही है, जो कि ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। तो अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने बेटा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा कि दिसंबर 2023 में निम्नलिखित में से किसने अमेरिकी ओपन टेनिस टूर्नामेंट में पहली बार महिला सिंगल्स का खिताब जीता था? Option A Iga Swiatek, B Anna Danilina, C Coco Gauff और डी आपका है जैस्की पेगलू पेगुला। क्या इसका आंसर सही होगा बच्चे लोग, आप जो है बता बताइए कमेंट के माध्यम से। ठीक है, अमेरिकी ओपन टेनिस टूर्नामेंट के बारे में आपको बताना है और ये पहली बार महिला सिंगल का खिताब जो है किसने जीता ये बताना है आपको। ठीक है, और पहली बार महिला सिंगल का खिताब जो है कोको गाफा ने जीता था। ठीक है, पहली बार, ठीक है, पहली बार इन्होंने जीता था। सी इज राइट आंसर है। ठीक है, और मिक्स्ड डबल फाइनल में जो है राजस्थान की अन्ना दनिलीना को जो है और फिनलैंड के हीरो हेलियो ने जो है जोड़ी को जेस्को पेगलो और ऑस्ट्रिक ग्रीसेपको को इन्होंने जो है हराया था। तो सी आंसर आपका सही है। ठीक है, तो इसको भी आप जो है ध्यान में रखिएगा, टूर्नामेंट्स के भी काफी सारे गेम पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन आपको मैचिंग से संबंधित है जो कि आपको ध्यान देना है और काफी इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, ये पूछ रहा है कि सूची वन और सूची दो, यानी कि सूची वन में वर्ष 2022 के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार विजेता का नाम दिया हुआ है, सूची दो कैटेगरी दी हुई है, इन दोनों को आपको मिलान करना है, इन दोनों को आपको जो है मिलान करना है और मिलान करके बताना है कि क्या आंसर आपका सही होगा। सूची एक में नाम दिया है ऑप्शन, हाँ, एक नंबर पे डॉक्टर अश्विनी कुमार और बी पे डॉक्टर अक्टू टी विजू, सी पे doctor Deepti Ranjan Sahu, D doctor Neeraj Kayal. सूची दो में नंबर वन पे रसायन विज्ञान, बी अभियांत्रिकी, तीसरा जीव विज्ञान या चौथे पे गणित से संबंधित। तो इसको आपको जो है मिलान करके बताना है। ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताएं। ठीक है, बिल्कुल सोचिए। चलिए मैं बताता हूं कि डॉक्टर अश्विनी कुमार, ठीक है, ये जो है इनको भटनागर पुरस्कार जो है जीव विज्ञान के लिए मिला था और डॉक्टर अक्टू टी, टी बीजू इनको जो है रसायन विज्ञान से संबंधित ये अवार्ड दिया गया है। दीप्ति, डॉक्टर दीप्ति रंजन साहू इनको जो है अभियांत्रिकी से संबंधित दिया गया है और डॉक्टर नीरज कयाल इनको जो है मैथमेटिक्स के लिए अवार्ड दिया गया है। ठीक है, और ये जो है बारह वैज्ञानिकों को सात श्रेणी में अवार्ड देता है। ठीक है, ये जो है मैं बता दूं कि शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है सात श्रेणियों में पुरस्कार देता है, सात श्रेणियों में पुरस्कार देता है। और कितने वैज्ञानिकों को? तो ये जो है बारह है ना वैज्ञानिकों को अवार्ड देता है, बारह वैज्ञानिकों को अवार्ड देता है। ठीक है, तो इसको भी आप लोग जो है ध्यान में रखिएगा। और ये आपको ये भी ध्यान रखना है कि शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है, ठीक है, दो साल के अंतराल में देता है, दो साल के अंतराल में ये अवार्ड दिया जाता है। ठीक है, तो इसको भी आप लोग को ध्यान में रखना है। ठीक है बेटा, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ठीक है, आपको स्टेटमेंट से आंसर बताना है। ठीक है, हाल ही में चर्चा में रहे, ठीक है, ठीक है, मैक्सिको के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन ये कहता है कि यह एक उपकरण है, क्वेश्चन उपकरण है जिसने मंगल ग्रह के कार्बन डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन में परिवर्तित करने की अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि इसे जो है रूस के द्वारा डेवलप किया गया है। आपको बताना है कि दोनों स्टेटमेंट में क्या सही है। ठीक है, पहला स्टेटमेंट कहता है ना तो एक ना ही दो, दूसरा कहता है केवल एक सही है, और तीसरा जो ऑप्शन है एक और दो दोनों सही है, और चौथा जो है डी केवल दो सही है। तो आपको बताना है बच्चा लोग कि क्या आंसर सही होगा। तो किसके द्वारा डेवलप किया गया है, सबसे पहले यह ध्यान में रखना है, और कई बार जो यह यही गलत हो जाता है। ठीक है, जल्दी से बताएं इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, चलिए इसका आंसर जो है केवल एक सही है, पहला सही है। ठीक है, ऑप्शन ए सही है। ठीक है, दूसरा आपका जो है ऑप्शन गलत है। क्यों गलत है आइए डिस्कस करते हैं। ठीक है, नासा ने पर, आ, जो है परिवर्तन मार्स रोवर पर अपने जो है Mars oxygen in situ resource utilise experiment करके इसे सफल बनाने की घोषणा की। सबसे पहले इसका फुल फॉर्म जो है आपको ये पता होना चाहिए, Mars oxygen in situ resource utilise experiment इसका फुल फॉर्म है। तो ये फुल फॉर्म आपको याद होना चाहिए। ठीक है, फुल फॉर्म जो है आपको याद करना है। ठीक है, और इसकी सफलता के लिए जो है अंतरिक्ष यात्रियों को जो है स्वयं ऑक्सीजन और रॉकेट को लॉन्च होने के बाद उत्पादन करके जो है लाल ग्रह पर दीर्घकालिक अन्वेषण और स्थिरता का समर्थन करने के लिए मंगल ग्रह पर जमीन से दूर रहने में सक्षम बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में इसको जाना जाता है। ठीक है, और इसको जो है मार्क्स ऑक्सीजन, ठीक है, रिसोर्स यूटिलाइज एक्सपेरिमेंट जो है ये लगभग एक माइक्रोवेव ओपन आकार का उपकरण है जो कि मंगल ग्रह के कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन में परिवर्तन करके अपनी क्षमता को प्रदर्शन करता है। ठीक है, तो बी आपका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, तो इसको भी आप जो है ध्यान में रखिएगा। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा कि हाल ही में चर्चा में रहे कि लाओ ज्वालामुखी ये कहां पे स्थित है? ए जापान, बी आपका फिलीपींस, या सी इंडोनेशिया, या डी आपका जो है हवाई द्वीप। ठीक है, हवाई आइसलैंड। क्या इसका आंसर सही होगा बच्चे लोग आप बता सकते हैं। ठीक है, क्या इसका आंसर सही होगा? बिल्कुल सही कह रहे हैं कि डी आपका आंसर सही होगा। और ये आपको बता दूं कि अमेरिकी भूगर्भ सर्वेक्षण ने बताया है कि हवाई द्वीप के बिग आइलैंड पर जो है किलाउ ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ था, इसलिए काफी चर्चे में था। क्योंकि यहां पे क्या हुआ था, यहां पे आपका जो है ज्वालामुखी, ठीक है, ज्वालामुखी विस्फोट हुआ था, इसके कारण न्यूज में काफी बना हुआ था। ठीक है, ज्वालामुखी विस्फोट हुआ था। ठीक है, और यहां पे, यहां पे जो है माउंटू किलाउ है ना, इसे कहा जाता है। तो एक नाम और याद इसको रखिएगा कि माउंट किलाउआ, इस नाम से भी इसको जाना जाता है, इसके नाम से भी इसको जाना जाता है। ठीक है, और ये संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है, ये कहा, तो ये आपका जो है, ये आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है, ये कहां पे है? ये संयुक्त राज्य अमेरिका के आपके दक्षिणी, ठीक है, दक्षिणी पूर्वी भाग पर है, दक्षिणी पूर्वी भाग पर स्थित है। ठीक है बेटा, हवाई द्वीप जिसे आप कह सकते हैं। डी आंसर आपका सही है। ठीक है, डी आंसर आपका सही है, तो इसको भी आप लोग जो है ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। बता रहे हैं कि सितंबर 2023 में सीमा सड़क संगठन ने किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के न्योम क्षेत्र में विश्व की सबसे ऊंची फाइटर एयरफील्ड बनाने की योजना की घोषणा की थी? Option A Assam, B Arunachal Pradesh, C Ladakh, D Sikkim. क्या इसका आंसर सही होगा? आप बता सकते हैं कि किसके द्वारा की गई थी? तो आपको याद होगा कि सितंबर 2023 में सीमा सड़क संगठन ने जो है कहां पे, तो आपको याद होगा कि न्योम क्षेत्र है ना, एक क्षेत्र जो है न्योम, न्योम क्षेत्र, इसको कट करके मैं यहां लिख देता हूं, ठीक है, जो कि आपका न्योम क्षेत्र बेटा, ठीक है, न्योम क्षेत्र में जो है विश्व की सबसे ऊंची फाइटर एयरफील्ड बनाने की घोषणा की गई थी। पर यह न्योम क्षेत्र कहां पे है? तो ये न्योम क्षेत्र बेटा आपका जो है आपका लद्दाख में है, ठीक है, लद्दाख में है। सी आंसर आपका सही है, ठीक है, सी आंसर आपका सही है। तो इसको भी आप जो है ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान से देखिएगा, ठीक है। हाल ही में किस देश ने अपनी पहली अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल विंटमैन थ्री का सफल प्रशिक्षण किया था? ऑप्शन ए संयुक्त राज्य अमेरिका, बी आपका जो है रसिया, सी चीन या डी जर्मनी। क्या इसका आंसर सही होगा? इसको आपको बताना है। क्या इसका आंसर सही होगा, इसको आपको बेटा बताना है, ठीक है। तो आपको याद होगा, ये काफी न्यूज में ये भी चर्चे में था कि अमेरिकी वायुसेना ने कुछ दिन यानी कि सितंबर 2023 में जो है कैलिफोर्निया में जो है वेटनबर्ग ने वायुसेना बस से एक जो है विंटमैन यानी कि विंटमैन थ्री इस नाम का जो है, इस नाम का जो है, है ना, अंतर्द्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल का एक सफल प्रशिक्षण किया था। और ये कहां पे, तो आपका इस हिसाब से संयुक्त राज्य अमेरिका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। ये बस के माध्यम से ये किया गया था और किसके द्वारा? अमेरिकी वायुसेना के द्वारा, अमेरिकी अमेरिकी वायुसेना के द्वारा, ठीक है, अमेरिकी वायु सेना के द्वारा इसको किया गया था, ठीक है। Option A is right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि हाल ही में जारी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के संदर्भ में दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है। ऑप्शन पहला स्टेटमेंट आपका कहता है कि इसमें तीन से दस लाख तक तक की आबादी वाले शहर में हिमाचल प्रदेश के, है ना, परवानू ने जो है शीर्ष स्थान हासिल किया। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि 10 लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी में इंदौर ने प्रथम स्थान प्राप्त किया। दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है कि कौन सा सही है, केवल एक या दूसरा, ना तो एक ना ही दो, और तीसरा केवल दो, और चौथा ना तो एक, ओ सॉरी चौथा एक या दो, कौन सा सही है, क्या सही है बताइएगा। ठीक है, कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है? बिल्कुल ठीक है, तो मैं बता दूं कि 3 से 10 लाख तक की आबादी वाले शहर में, है ना, आपको याद होगा ये मैंने पिछले क्वेश्चन भी करवाया था आपको कि इसमें जो है महाराष्ट्र का एक शहर था, है ना, एक महाराष्ट्र का एक शहर था अमरावती। ठीक है, महाराष्ट्र का एक शहर था अमरावती, अमरावती, है ना, और ये जो था 3 लाख से 10 लाख में इसकी जो स्थान था वो शीर्ष पे था। ठीक है, तो ये आपका पहला स्टेटमेंट आपका जो है गलत हो जाएगा। ठीक है, आ, पहला स्टेटमेंट, रुकिए, 3 लाख से तक पहला स्टेटमेंट आपका जो है गलत हो जाएगा। ठीक है, और फिर इसके बाद जो है मुरादाबाद, उत्तर प्रदेश के सारे लोग शामिल थे। ठीक है, इस हिसाब से जो इसका आंसर है ना आपका बी सही हो जाएगा। ठीक है, और इसमें जो है इसमें 10 लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी में इंदौर ने जो है प्रथम स्थान मिला था। ठीक है, तो आपका दूसरा option C is a right answer. ठीक है, C is a right answer, C आपका जो है उत्तर सही है, तो इसको भी आप जो है ध्यान में रखिएगा। ठीक है, C is a right answer है, इसको ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने कि हाल ही में विश्व ड्यूसेन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी दिवस मनाया गया। ठीक है, डिस्ट्रॉफी दिवस मनाया गया। इस रोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही होगा? पढ़ना है पहले स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट आपका कहता है कि ये एक आपका जो है दुर्लभ अनुवांशिक विकार है। दूसरा आपका कहता है कि ये रोग समय के साथ मांसपेशियों को कमजोर बनाता है और पूरे शरीर को जो है प्रभावित करता है। इसमें आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। दूसरा स्टेटमेंट केवल पहला ऑप्शन है, केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है, दूसरा ऑप्शन बी ना तो एक ना ही दो, और ऑप्शन सी एक दो दोनों, और ऑप्शन डी केवल एक सही है। क्या इसका आंसर सही है बताइए।
इसमें आपका जो है दोनों ही स्टेटमेंट सही है, ठीक है, दोनों ही स्टेटमेंट आपका सही है। और ये जो है ये दिवस कब मनाया जाता है? विश्व ड्यूसेन मैस्कुलर डिस्ट्रॉफी दिवस, तो ये आपका मनाया जाता है 7 सितंबर को, ठीक है। कब मनाया जाता है? तो ये 7 सितंबर को मनाया जाता है। और बीमारी जो है ये, ये समय के साथ मांसपेशियों को जो है आपको कमजोर बनाता है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। और ये जो है आपका इस वर्ष का थीम क्या था? तो इस वर्ष का जो थीम था वो मैं लिख देता हूं यहां पे, द चेन, ठीक है, इसका जो थीम था, थीम द चेन ब्रेकिंग, ठीक है, इसको क्रम अनुसार लिखिएगा, ब्रेकिंग, ठीक है, ब्रेकिंग बैरियर, ये इसका थीम था, ठीक है, द चेन ब्रेकिंग बैरियर, ये आप इसका थीम के रूप में आप इसको जो है लिख लीजिएगा, ठीक है, थीम के रूप में इसको जो है आप लिखिएगा द चेन ब्रेकिंग बैरियर, ठीक है, सी आंसर आपका सही है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बेटा, ध्यान दीजिएगा कि आचार्य विनोबा भावे के संदर्भ में आपको बताना है स्टेटमेंट पढ़ करके, और दो स्टेटमेंट आप सभी के सामने हैं। ये पहला स्टेटमेंट कहता है ये समुदाय नेतृत्व की श्रेणी के तहत अंतरराष्ट्रीय रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय थे। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि ये उन्होंने सर्वोदय आंदोलन की शुरुआत की जिसमें भूदान आंदोलन भी शामिल था, ठीक है। और आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट ये सही है। पहला स्टेटमेंट कहता है दोनों ही स्टेटमेंट सही है, ठीक है, और दूसरा स्टेटमेंट कहते हैं कि नहीं, केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है, और तीसरा जो ऑप्शन है वो कहता है कि नहीं, एक दो नहीं दो, नहीं एक नहीं दो, और डी ऑप्शन जो है केवल एक को सही बताते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? हाल ही में काफी चर्चे में था कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो है आचार्य विनोबा भावे को जो है श्रद्धांजलि भी अर्पित करी थी, ठीक है, और इनका जो है विनायक नर, ठीक है, नरहरि भावे के नाम से इनको जाना जाता है, ठीक है। क्या इनका पूरा नाम क्या है? तो इनका नाम जो है आचार्य विनोबा भावे, ठीक है, और इनको जो है, ठीक है, इस नाम से भी जाना जाता है विनायक, ठीक है, विनायक नरहरि भावे, ठीक है, इनका नाम है नरहरि भावे, और इनका जन्म जो है ग्यारह सितंबर अठारह ग्यारह सितंबर अठारह सौ पिचानवे में हुआ था। तो ये इनका मूल नाम है, ये इनका मूल नाम जो कि आपको पता होना चाहिए, ठीक है, मूल नाम जो कि इनका पता होना चाहिए। और इनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था, ठीक है, महाराष्ट्र में हुआ था, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और जो विनोबा भावे हैं वो अहिंसा अहिंसक कार्यकर्ता थे, स्वतंत्रता सेनानी थे, समाज सुधारक थे, ठीक है। और महात्मा गांधी के साथ उन्होंने जो है अहिंसा और समानता के सिद्धांतों का पालन किया था, ठीक है। और वर्ष ये जो पुरस्कार मिला था रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है इसको 1958 में इनको दिया गया था, 1958 में इनको ये पुरस्कार दिया गया था और पहले भारतीय थे, ठीक है। और इन्होंने जो है मरणोपरांत इन्होंने जो है भारत रत्न भी प्राप्त हुआ है, ठीक है। इनको जो है भारत रत्न भी मिला है, भारत रत्न से भी ये सम्मानित किए गए हैं, इनको भी ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये सर्वोदय आंदोलन, आंदोलन की शुरुआत और जो है भूदान इसी में शामिल था। तो इस हिसाब से आपका पहला स्टेटमेंट आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर सितंबर 2023 में किसान अधिकारों पर, है ना, पहली वैश्विक संगोष्ठी का आयोजन किया गया था? Option A Varanasi, B Pune, C New Delhi या डी रायपुर। क्या इसका आंसर सही होगा बच्चा लोग आपको बताना है। तो याद होगा ये सारी चीजें जो घटना चल रही है वो काफी न्यूज में चर्चे में थे, ठीक है। और इसलिए जो है, ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जो है 12 सितंबर 2023 को, 12 सितंबर 2023 को, ठीक है, इसको जो है नई Delhi में, है ना, न्यू Delhi, ठीक है, न्यू Delhi में जो है यहां पे किसानों अधिकारों पर ना, आपका जो है किसानों के, किसानों के अधिकारों पर, ठीक है, अधिकारों पर, ठीक है, अधिकारों पर पहली, पहली आपकी जो है वैश्विक, ठीक है, संगोष्ठी का आयोजन किया था, का आयोजन किया था, ठीक है, इसको भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और ये एक तरीके से आपका आंसर ये सी हो जाएगा, राइट आंसर, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में वंश वैली महोत्सव का आयोजन किया गया था? ठीक है, आपको बताना है कि आपको बताना है कि वंश वैली महोत्सव कहां पे ऑर्गेनाइज किया गया है? Option A Meghalaya, B Jammu Kashmir, C Kerala या डी सिक्किम। तो आपको पता होना चाहिए कि बी आपके जम्मू कश्मीर में इस महोत्सव की शुरुआत हुई थी। और आपके जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? उपराज्यपाल है ना, उपराज्यपाल कौन है, कौन है नाम बताइए। तो उपराज्यपाल यहाँ के जो है मनोज सिन्हा इनके उपराज्यपाल हैं, ठीक है। और इन्होंने जो है जम्मू कश्मीर के कहां पे, तो ये आपका जो है कुप कुपवाड़ा जिले में इसको आयोजित किया था, कुपवाड़ा जिले में इसको आयोजित किया था, ठीक है। और इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, आ, इसका जो उद्देश्य है, इसका उद्देश्य क्या है इस महोत्सव का, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो यहां पे आ, बंग्स घाटी, बंग्स घाटी के भीतर, ठीक है, बंग्स घाटी के भीतर, ठीक है, उपयुक्त जो ग्रामीण है, उपयुक्त ग्रामीण, उपयुक्त ग्रामीण और और साहसिक, ठीक है, उपयुक्त ग्रामीण और साहसिक पर्यटन के अवसरों पर, अवसरों पर प्रकाश डालना है, प्रकाश डालना है, ठीक है। तो उद्देश्य क्या है कि बंगस घाटी के भीतर उपयुक्त जो ग्रामीण और जो पर्यटक हैं उनके अवसरों पर प्रकाश डालना है, मेन ये है। आपका ऑप्शन भी सही था, जम्मू कश्मीर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने कि हाल ही में संपन्न सैफ अंडर सिक्सटीन फुटबॉल का आठवां संस्करण के संदर्भ में आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन ए, स्टेटमेंट वन, इसका मेजबान भारत था, और बी, भारत इस आयोजन का ट्रॉफी विजेता देश भी रहा है। कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है? ऑप्शन ए एक दो दोनों सही है, बी ना तो एक ना ही दो, सी आपका जो है केवल दो, और डी आपका केवल एक। क्या इसका आंसर सही होगा? तो इसके कहां पे शुरुआत हुई, तो मैं बता दूं कि जल्दी से आप कमेंट में आंसर बताएं ताकि मैं इसका आंसर बता सकूं, ठीक है। आपको याद होगा कि इसका जो मेजबान देश था वो भारत नहीं है, कहां है? तो ये आपका जो है बांग्लादेश है, ठीक है, बांग्लादेश, इसलिए आपका पहला स्टेटमेंट कट हो गया, ठीक है, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं। दूसरा सी आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और यहां पे सेफ अंडर सिक्सटीन फुटबॉलर, ये आपका जो है आठवां संस्करण है, जो कि आपको पता होना चाहिए, आठवां संस्करण है और लिखा भी है क्वेश्चन में, ठीक है। और इसमें जो है बांग्लादेश को फाइनल में हराया था, ठीक है। ये आपका जो है विजेता भारत रहा था, और हराया किसे था? तो आ, बांग्लादेश बांग्लादेश को हराया है, बांग्लादेश को हटाया आ, हराया था, ठीक है। और ये आ, आपका जो है पांचवी बार भारतीय अंडर सिक्सटीन फुटबॉलर टीम ने जो है अपने बार खिताब जीता था। भारत ने कितनी बार जीता? तो पांचवी बार, पांचवी बार इन्होंने जीता था, पांचवी बार, ठीक है। और ये टूर्नामेंट मेजबानी में, ठीक है, भूटान में जो है खेला जा रहा था। कहां पे? तो ये आपका जो है भूटान में खेला जा रहा था, ठीक है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि भूटान, ठीक है, भूटान में, ठीक है, मेजबानी, भूटान में मेजबानी किया जा रहा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह कि हाल ही में किस देश ने अपनी पहली सामरिक परमाणु हमला पनडुब्बी किम कुन ओके लॉन्च की थी? ऑप्शन ए जापान, बी उत्तर कोरिया, सी वियतनाम और डी फिलीपींस। क्या इसका आंसर सही होगा बताएं। नाम भी है किम कुन ओके लॉन्च किया है, किम कोन, ठीक है, ओके, नाम याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। और मैं बता दूं इसका आंसर कि उत्तरी कोरिया इसका आंसर सही है, बी इज राइट आंसर। और ये सामरिक परमाणु हमला पनडुब्बी लॉन्च किया गया था और ये पनडुब्बी नंबर, ठीक है, हाँ, पनडुब्बी, पनडुब्बी नंबर, ठीक है, पनडुब्बी नंबर भी यहां पे डाला जाता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। आठ सौ इकतालीस, आठ सौ इकतालीस, जिसका नाम उत्तर कोरियाई ऐतिहासिक व्यक्ति के नाम पर रखा गया, ठीक है, पनडुब्बी नंबर, ठीक है, आठ सौ इकतालीस, और किसके नाम पर रखा गया है? कोरियाई, कोरियाई ऐतिहासिक, कोरियाई ऐतिहासिक व्यक्ति के नाम पर, ऐतिहासिक व्यक्ति के नाम पर रखा गया है, ठीक है, इसको भी ध्यान रखिएगा, बी आंसर सही है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन ऐसे पूछ लिए जाते हैं अक्सर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान दीजिएगा कि हाल ही में चर्चा में रहे कोणार्क सूर्य मंदिर, ठीक है, के संदर्भ में आपको विचार करना है। पहला स्टेटमेंट, ये मंदिर निर्माण के श्रेय का श्रेय जो है पाल वंश के राजा नरसिंह देव प्रथम को दिया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि इसे प्राय व्हाइट पगोड़ा भी कहा जाता है, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा कि क्या सही होगा, ठीक है, और इसमें आपको बताना है कि कौन सा सही है। ऑप्शन ए केवल एक, और दूसरा ना तो एक ना ही दो, और तीसरा केवल दो, और चौथा एक और दो दोनों सही है। क्या इसका आंसर सही होगा?
ठीक है, तो आपको पता होगा कि किसके द्वारा बनवाया गया है, ये भी आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, जल्दी से बताएं इसका आंसर। ठीक है, तो ये जो पाल वंश लिखा है इस ये जो गलत है। ठीक है, इसका जो आप आ, ये जो करवाया गया था पूर्वी, ठीक है, पूर्वी, ध्यान रखिएगा, पूर्वी गंगा, पूर्वी गंगा राजवंश के द्वारा, पूर्वी गंगा राजवंश के द्वारा इसकी जो स्थापना है राजा नरसिम्हा नरसिम्हा देव प्रथम को दिया जाता है। ठीक है, ये आपका सही है। और एक कब, तो ये आपका तेरहवीं सदी में, ठीक है, ये आपका जो है तेरहवीं सदी में, इसको आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। और इसको व्हाइट पकोड़ा नहीं, ठीक है, इसको जो है ब्लैक पकोड़ा के नाम से जाना जाता था। ठीक है, ब्लैक पकोड़ा इसको कहा जाता था। ठीक है, इन चीजों को भी आप जो है ध्यान में रखिएगा। और इसको जो है आपको, आपने दस रुपए का नोट तो देखा होगा, ठीक है, दस रुपए के नोट में इसकी आकृति छपी हुई है। ठीक है, इसकी जो वस्तु कला है, ठीक है बच्चा, वस्तु कला, ठीक है, कौन सी है वस्तु कला, तो इसकी जो वस्तु कला है, ठीक है, परकाष्ठा है, परकाष्ठा है ना, वस्तुकला इसकी परकाष्ठा है। ठीक है, इस हिसाब से आंसर आपका बी होगा, दोनों ही आंसर गलत है। ठीक है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने कि अमेरिकी समाचार और विश्व रिपोर्ट की विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों की रिपोर्ट 2023 के अनुसार विश्व का सर्वश्रेष्ठ देश है। Option A Canada, B Switzerland, C आपका जो है स्वीडन और डी संयुक्त राज्य अमेरिका। क्या इसका आंसर सही होगा? क्या इसका आंसर सही होगा? बिल्कुल सही बताइएगा, सटीक आंसर। ठीक है, बी आंसर आपका सही है, स्विट्जरलैंड। ठीक है, और अमेरिकी समाचार और विश्व रिपोर्ट की वार्षिक सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग होना, स्विट्जरलैंड ने जो है एक बार फिर दुनिया के सर्वश्रेष्ठ किताबों का दावा किया है। और स्विट्जरलैंड जो है शिखर पर लगातार दूसरे वर्ष और सूची में नंबर वन राष्ट्र के रूप में कुल मिलाकर के छह बार रहा है, कुल मिलाकर कितना, छह बार। और इसके बाद जो है कनाडा दूसरे नंबर पर है, स्वीडन आपके तीसरे नंबर पर है और ऑस्ट्रेलिया चौथे पर, पांचवें पर जो है संयुक्त राज्य अमेरिका है। तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अगर अब मैं बात करूं 2023 में भारत की स्थिति क्या है, क्योंकि हम भारत के रहने वाले हैं तो भारत की स्थिति पता होना चाहिए। भारत की रैंकिंग में एक स्थान का सुधार हुआ है, ठीक है, जिसने जो है स्कोर किया था चालीस दशमलव आठ ठीक है, अब जो है ये तीसवें स्थान इन्होंने जो हासिल किया है और भारत में इससे पिछली स्थिति जो है इसका जो है पिचासी में से जो है थर्टी वन स्थान पर शामिल था। इसको जारी कौन करता है बच्चा? तो ये जो है USA news and world report के द्वारा अमेरिकी मीडिया कंपनी है जो कि समाचार उपभोक्ता सलाह, रैंकिंग और विश्लेषण को जो है ये प्रकाशित करता है, पब्लिश करता है। तो इसको भी ध्यान में रखना चाहिए। क्वेश्चन नंबर आगे 21 ध्यान से देखिएगा। नीपा वायरस एंसोलो, एंसेफलाइटिस जो है आपको बताना है इसके संदर्भ में क्या सही है। पहला स्टेटमेंट आपका कहता है कि हाल ही में उत्तर पूर्वी भारत में इसका व्यापक संक्रमण देखने को मिला। दूसरा कहता है कि ये रोग जो है ब्रूट वैट और फ्लाइंग फैक्स के माध्यम से फैलता है। और ये दोनों को बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला जो ऑप्शन है केवल एक सही है, दूसरा ना तो एक ना ही दो, और तीसरा केवल दो, और चौथा जो है एक दो दोनों सही है। क्या आंसर सही होगा? तो इसमें क्या सही होगा जल्दी से बताएं। ठीक है, सी आंसर आपका सही है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, पहला गलत क्यों है? ठीक है, तो आइए हम बात करते हैं, समझते हैं। तो केरल के जो है ये कोझिकोड जिले में जो है राष्ट्रीय विष्णु, हाँ, विषाणु विज्ञान संस्थान पुणे को भेजे गए नमूने में तीन लोगों को नीपा वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई थी। ठीक है, तो नीपा वायरस जो है आपका जूनोटिक वायरस जो कि जानवरों से इंसान में संचालित होता है, याद रखिएगा जानवरों से इंसान में फैलता है। और नीपा वायरस एंसेफेलाइट जो कि ये आपका जो है पे, आ, पेरा क्लस्टर और श्रेणी और हैनी वायरस के लिए जो है ये जीन वंश का जो है एक आरएनए और राइबोन्यूक्लिक एसिड के वायरस है जो कि हाइड्रा वायरस से निकटता से संबंधित है। और ये जो है पेट्रो पेट्रोबॉस जीन्स के और फ्रूट बैग बैट और फ्लाइंग फॉक्स के माध्यम से फैलता है। और नीपा और हाइड्रेट है ना वायरस के प्राकृतिक स्रोत हैं। और ये जो है आपके चम, चमगादड़ और उसके मूत्र और संभावित रूप से जो है चमक आ, के माल है आ, जो मल है, लार है और उसको जन्म के समय तरल पदार्थों में मौजूद होता है। ये जो है आपको दूषित भोजन के माध्यम से सीधा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ये फैलता है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ से। ठीक है, अगला क्वेश्चन कि हाल ही में किस देश के नौसेना ने एडमिरल एम नजमुल हसन भारत की पांच दिवसीय यात्रा पर थे? भारत के पांच दिन के आधिकारिक यात्रा पर थे। Option A Bangladesh, B Maldives, C Oman और डी यमन। क्या इसका आंसर सही है तो बताइएगा। बिल्कुल बारह से।
बारह से सोलह तक, बारह से सोलह सितंबर 2023 तक ये आधिकारिक यात्रा पर थे। और कौन थे? तो बांग्लादेश के। आंसर ये आपका सही है, ठीक है, ये आपका आंसर ये सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, ध्यान से देखिएगा कि हाल ही में चर्चा में रहे राष्ट्रीय वयोश्री योजना के संदर्भ में दो स्टेटमेंट है, बताना है आपको कि इस योजना को वर्ष 2019 में लॉन्च किया गया। दूसरा कि वरिष्ठ नागरिक कल्याण कोष से वित्तीय पोषित केंद्रीय क्षेत्र की एक योजना है। और आपको दोनों स्टेटमेंट बताना है पढ़ करके कि कौन सा सही है, ना तो एक ना ही दो, बी केवल एक, सी केवल दो और डी एक और दो दोनों। क्या इसका आंसर सही होगा, जल्दी से बताइएगा। तो इसको जो है भारत सरकार ने, मैं बता दूं कि इसको जो है भारत सरकार ने, ठीक है, स्टार्ट किया था सामाजिक न्याय और आधिकारिकता मंत्रालय ने, ठीक है, इसको याद रखिएगा, सामाजिक न्याय मंत्रालय के द्वारा इसको जो है शुरू किया गया था, ठीक है। तो इस हिसाब से आपका है ना आ, दूसरा ऑप्शन जो है इसमें सही है, ठीक है, सी आंसर आपका सही है। और कुछ महत्वपूर्ण बातें जो कि हमें डिस्कस करना चाहिए, तो मैंने आपको बता ही दिया कि सामाजिक न्याय और आधिकारिक मंत्रालय ने बहत्तर स्थानों पर सामाजिक अधिकारिता शिविर का आयोजन किया था। और इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य जो है राष्ट्रीय वयोश्री योजना के तहत लगभग जो है बारह हजार से अधिक विकलांग और व्यक्तियों को जो है वरिष्ठ नागरिकों को जो है इसमें सहायता प्रदान करना था, उपकरण देना था, जिसको सुनाई नहीं देता है सुनने की मशीन, जिसको दिखाई नहीं देता है उसके आंखों का ऑपरेशन हो गया, ब्रेल लिपि पुस्तक हो गया, ये सारी सुविधाएं जो है यहाँ पे दिया जा रहा था, ठीक है। और ये जो है राष्ट्रीय वाइस है ना वयोश्री योजना कब लॉन्च किया? 2017 में लॉन्च किया गया था। और ये कब? तो ये वरिष्ठ नागरिक कल्याण कोष से वित्तीय पोषित केंद्रीय क्षेत्र की एक योजना है। और ये योजना जो है सामाजिक न्याय और आधिकारिक मंत्रालय के द्वारा चलाया जाता है, जिसमें कृत्रिम अंग निर्माण निगम एक सार्वजनिक उपक्रम है। ये आपका जो है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जो है इसमें क्रियान्वित किया जा रहा है, तो इसको भी आप लोगों को समझने की आवश्यकता है। तो ये भी आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप जो है ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में उस्ताद अली जाकी हैदर का एक निधन हो गया था, ये किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? ऑप्शन ए बीना, बी सतार सितार और सी सरोद और डी आपका जो है बांसुरी। क्या आंसर सही है? क्या आंसर सही है? बिल्कुल ये बीना से संबंधित है, आंसर ए। लेकिन इनके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए कि रुद्रा वीणा है ना, रुद्रा वीणा वादक उस्ताद अली जकी हैदर को नई Delhi में इनका निधन हुआ था और ये कितने पचास वर्ष के थे, फिफ्टी ईयर्स के थे जब इनका निधन हुआ था। और ये प्रसिद्ध जो है रुद्रा वीणा वादक थे, ठीक है। ये आपका जो है रुद्रा वीणा वीणा वादक थे, वीणा वीणा वादक थे, ठीक है। इसको भी ध्यान में आपको रखना है। और ये अली खान के शिष्य थे, ठीक है, अली अली खान के शिष्य, अली खान के शिष्य थे। तो इसको भी आप जो है ध्यान में रखिएगा, अली खान के शिष्य थे। और ये जो है ध्रुपद, यहां लिख देता हूं ध्रुपद, ठीक है, ध्रुपद के जयपुर, ध्रुपद के जयपुर, ध्रुपद के जयपुर विन विनकर जयपुर बीकानेर, ठीक है, जयपुर बीका, इसको बीकानेर, इसको कट करके बीका बीकानेर, जयपुर बीकानेर, ठीक है, जयपुर बीकानेर घराने के थे, ठीक है। और इनकी शैली क्या थी? जयपुर, ठीक है, ध्रुपद के जयपुर और बीकानेर घराने से थे। इनकी जो शैली थी, ठीक है, वो आपकी थी खंडर, ठीक है, खंडरवनी, खंडरवनी शैली, खंडरवनी शैली। ये अंतिम प्रतिपादक थे। और ये भी आप ध्यान रखिएगा कि ये आपके जो है अंतिम प्रति अंतिम प्रतिपादक, अंतिम प्रतिपादक ये थे इस घराने के, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ये आंसर आपका सही है। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान रखिएगा, ठीक है, कि हाल ही में चर्चे में रहे विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन के संदर्भ में बताना है। दो स्टेटमेंट है, ठीक है, दो स्टेटमेंट है, क्या सही है आपको बताना है, ठीक है। पहला कि एक आपका जो है अंतर सरकारी संगठन है जिसकी स्थापना 1995 में विश्व के जीवों के स्वास्थ्य में सुधार के लिए की गई थी। और दूसरा स्टेटमेंट, इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है? केवल एक, दूसरा ऑप्शन जो है बी, ना तो एक ना ही दो, केवल सी ऑप्शन जो है केवल दो, और आ, डी जो ऑप्शन है केवल एक और दो, दोनों सही है। क्या आंसर सही होगा? क्या आंसर इसका सही होगा जल्दी से बताएं। तो मैं बता दूं कि इसकी जो है शुरुआत 1995 में नहीं हुई थी, इसकी जो शुरुआत हुई थी आ, 1942 में हुई थी, ठीक है। इसकी वजह से पहला स्टेटमेंट तो आपका गलत हो गया, क्योंकि ये अंतर अंतर सरकारी संगठन है, इसकी स्थापना 1924 में हुई थी, ठीक है। इसको आप सही कर लीजिएगा कि 1924 में हुई थी, ठीक है, 1924 में हुई थी, बयालीस में नहीं, 1924, उन्नीस सौ में हुई थी, ठीक है, 1924 में हुई थी, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और विश्व के जीवों की स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए इसका हुआ था, ठीक है। और मुख्यालय इसका पेरिस फ्रांस इज राइट, ठीक है। और इसमें जो है लगभग, इसमें जो है विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन में लगभग 182 सदस्य देश हैं, 182 सदस्य देश हैं, 182 सदस्य देश हैं। तो इसको भी आप जो है ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और पशुपालन और डेयरी विभाग ने इसको शुरू किया था। किसने? पशुपालन और डेयरी विभाग ने, पशुपालन और विभाग के द्वारा इसको शुरू किया गया था, पशुपालन और डेयरी विभाग के द्वारा इसको शुरू किया गया था, ठीक है। और इस हिसाब से आपका पहला गलत तो दूसरा सही, सी आंसर राइट है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि वैश्विक रेबीज दिवस के संदर्भ में आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। ये प्रतिवर्ष सितंबर माह में मनाया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट, रेबीज एक जीवाणु जनित रोग है जो कि एक मुख्य रूप से संक्रमित जानवरों की लार के माध्यम से मनुष्य में फैलता है। कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है? ठीक है, केवल एक, बी ना तो एक ना ही दो, सी दोनों ही सही है, या डी केवल दो। क्या आंसर सही है? ठीक है, तो मैं बता दूं कि यह दिवस जो है प्रतिवर्ष, ठीक है, सितंबर माह में मनाया जाता है। तो इसको आप ध्यान में रखिएगा कि विश्व रेबीज दिवस, ठीक है, विश्व रेबीज दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है अट्ठाईस, 28 सितंबर को, ठीक है, 28 दिसंबर को मनाया जाता है। और ये आपका जो है जूनोटिक बीमारी है, आपका जो है जूनेटिक, जूनेटिक बीमारी है, ठीक है, जूनेटिक बीमारी है जो कि हर साल हजारों लोग जो है जीवन को दांव पर लगाते रहते हैं। और रेबीज एक वायरल बीमारी है जिसमें 100% मृत्यु दर होती है अगर इलाज टाइम पर ना किया जाए। और ये मुख्य रूप से जो है ये जानवरों के लार के माध्यम से, ये जानवरों के काटने के माध्यम से इसको ये फैलता है, ठीक है। तो आपका डी आंसर सही है, ठीक है, लेकिन इन सब बातों को भी आपको ध्यान में रखना होगा। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा कि हाल ही में चर्चे में रही नंदिनी कृषक समृद्ध योजना, समृद्धि योजना के संदर्भ में आपको बताना है कि कौन से दो स्टेटमेंट में सही है। पहला कहता है कि उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया था। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि इस योजना का उद्देश्य दूध उत्पादन और डेयरी किसान की आय बढ़ाने के लिए जो है गाय की नस्लों में सुधार के करना था। कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है? पहला स्टेटमेंट है, पहला ऑप्शन जो है केवल दो, और दूसरा जो ऑप्शन है नाइदर वन एंड नॉर टू, तीसरा जो है केवल एक, और चौथा स्टेटमेंट जो है एक और दो दोनों सही है। तो क्या इसका आंसर सही होगा? याद है कि आपको कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री ओ सॉरी मुख्यमंत्री हैं, और इन्होंने जो है उत्तर प्रदेश सरकार में जो है राज्य में मवेशियों की नस्ल बढ़ाने और दूध उत्पादन बढ़ावा करने के लिए जो है नंद, नंदा बाबा मिशन, ठीक है, क्या नंदा, ठीक है, नंदा नंदा बाबा मिशन, ठीक है, नंदा बाबा मिशन के उत्पादन के लिए जो है नंदिनी कृषि समृद्धि योजना चालू की थी, जिसमें जो है आपको 25 दुधारू गायों की एक इकाई को स्थापित करने के लिए जो है सरकार के द्वारा जो है आपको इसमें जो है बासठ दशमलव, ठीक है, बासठ दशमलव पांच लाख, पांच लाख बासठ दशमलव यानी कि बासठ लाख पचास हजार रुपए की अनु अनुमति, ठीक है, आपको जो है अनुमति लागत पर, ठीक है, यहां पे जो है आपको फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट का आपको जो है यहां पे आपको सब्सिडी मिलेगी, फिफ्टी परसेंट का आपको जो है सब्सिडी प्रदान की जाएगी। और ठीक है, अधिकतम जो अधिकतम जो है आपको कितनी सब्सिडी मिल सकती है? अधिकतम अधिकतम सब्सिडी अधिकतम सब्सिडी आपको जो है यहां पे इकतीस दशमलव पच्चीस हजार रुपए, इकतीस लाख पच्चीस हजार रुपए का आपको यहां पे अधिकतम सब्सिडी मिल सकती है। ठीक है, इस हिसाब से दोनों ही स्टेटमेंट आपका सही है और डी आंसर आपका होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने कि सुब्रोत कप के संदर्भ में आपको दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। ठीक है, आपको बताना है कि क्या इसका आंसर सही है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि भारत की सबसे पुरानी राष्ट्रीय अंतर स्कूल क्रिकेट प्रतियोगिता है। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि ये जो है इस प्रतियोगिता की मेजबानी कोलकाता के द्वारा की गई है। और दो स्टेटमेंट है, कौन सा सही है? पहला केवल दो, दूसरा ना तो एक ना ही दो, तीसरा केवल एक और चौथा एक दो दोनों सही है। बताइए कमेंट में क्या आंसर सही होगा। तो बी आंसर आपका सही है, दोनों ही स्टेटमेंट आपका गलत है। ठीक है, क्यों गलत है मैं आपको एक एक करके समझाता हूं कि सुब्रोत कप 2023 19 से 23 उन्नीस सितंबर से तेईस अक्टूबर तक यह आयोजित किया गया है। ये बाईस आपका बासठवां संस्करण है और ये इस साल में जो है 27 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा 109 टीमों ने भाग लिया और इसमें जो है नेपाल और बांग्लादेश की टीमों ने भी पार्टिसिपेट किया था, इसको भी ध्यान में रखिएगा। सुब्रोत कप जो है भारत की सबसे पुरानी राष्ट्रीय अंतर स्कूल फुटबॉल प्रतियोगिता है। फुटबॉल प्रतियोगिता, क्रिकेट नहीं, फुटबॉल प्रतियोगिता है और 1960 से प्रतिवर्ष नई Delhi में आयोजित किया जाता है। टूर्नामेंट का नाम भारतीय वायुसेना के एयर मार्शल सुब्रोत मुखर्जी के नाम पर रखा गया है और वर्ष इस वर्ष जो है टूर्नामेंट ने जो है तीन स्थानों पर आयोजित किया गया था। तीन स्थान कौन कौन से हैं? तो एक आपका Delhi है, दूसरा गुरुग्राम और तीसरा बेंगलुरु। और पहली बार जब है जहां पे बेंगलुरु में मेजबान शहर में से एक माना जाता है। तो इस हिसाब से दोनों स्टेटमेंट आपके गलत थे और दोनों ऑप्शन को गलत बोलते तो बी ऑप्शन सही था आपका। ठीक है, ऑपरेशन पोलो के बारे में आप बताना है क्वेश्चन नंबर 28 कि हाल ही में चर्चा में रहा ऑपरेशन पोलो, ठीक है, का संबंध किससे है? तो ए हैदराबाद का आरोहण, बी आपका गोवा की मुक्ति और सी सिक्किम का एकीकरण और डी जूनागढ़ का एकीकरण। क्या आंसर सही होगा? तो ऑप्शन ये आपका जो है आंसर सही है, हैदराबाद का आरोहण। ठीक है, और ये जो है आपका 13 दिसंबर सितंबर 1948 को हैदराबाद रियासत को एकीकृत करने के लिए भारत के द्वारा सैन्य कार्रवाई शुरू के लिए ऑपरेशन पोलो को स्टार्ट किया गया था, जिसमें हैदराबाद का निजाम, ठीक है, और मीर उस्मान अली शाह जो कि कश्मीर संघर्ष में भारत सरकार की व्यवस्था का लाभ उठाते हुए आजादी के बाद जो है भारत या पाकिस्तान में शामिल होने से डर रहे थे या हिचका हिचकिचा रहे थे। ठीक है, और नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है, एक जो है आपका हस्तांतरित स्टेमलेट समझौते के बाद हैदराबाद और भारत के बीच में एक वर्ष के लिए जो है यथास्थिति बनी रही, जिसमें निजाम को जो है स्वतंत्र रूप से शासन जारी रखने की अनुमति मिल गई थी। लेकिन इस ऑपरेशन के दौरान कई दिशाओं में सुनियोजित सैन्य आक्रमण के बाद जो है हैदराबाद राज्य की सेना ने जो है अपने आप को आत्मसमर्पण कर दिया था। इस हिसाब से आपका जो है आंसर ए सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने कि किस तिथि को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस मनाया जाता है? ए 10 जनवरी, बी आपका जो है 16 मार्च और सी आपका 14 दिसंबर और आपका जो है डी आपका 26 नवंबर। तो आप सभी को पता है सिंपली कि 14 दिसंबर को जो है हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, और भारत के द्वारा हिंदी को आधिकारिक भाषा में से एक रूप में अपनाने को, स्मृति को याद करने के रूप में इसको मनाया जाता है। आपको बता दूं कि 1918 में हिंदी, 1918 में हिंदी ठीक है, हिंदी साहित्य साहित्य सम्मेलन साहित्य सम्मेलन का गठन किया गया था। ठीक है, गठन किया गया था। ठीक है, और इसमें डिसीजन लिया गया लिया गया था 14 दिसंबर को, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, ठीक है, उन्नीस सौ उनचास को आया कि भारतीय संविधान में जो है आधिकारिक तौर पर हिंदी को देश की आधिकारिक भाषा के रूप में स्वीकार किया। ठीक है, हिंदी को जो है, हिंदी को अधिक आधिकारिक आधिकारिक भाषा में स्वीकार किया। तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, हाल ही में जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा किस स्थान पर बांध सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया था? Option A Bhopal, B Bhubaneswar, C Guwahati या डी जयपुर। क्या इसका आंसर सही होगा? ठीक है, जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा और नदी विकास, ठीक है, तो ये जो है नदी विकास, नदी विकास और नदी विकास और ठीक है, नदी विकास और गंगा गंगा संरक्षण गंगा संरक्षण विभाग के द्वारा इसको जो है संचालित किया गया था। और कब? 14 से 15 सितंबर 2023। ठीक है, ये आपको जो है जयपुर में, ठीक है, जयपुर, डी आंसर आपका सही है। ठीक है, इस सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया था? तो भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी ने इसका किया था। ठीक है, save and secure dams ensure nation properties विषय के तहत। ठीक है, तो डी आंसर आपका सही होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय भाषा सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है? हितेश शंकर या बी विक्रम राव या सी डॉक्टर सुमन चंद्र दास या डी उपरोक्त सभी को। क्या इसका आंसर सही होगा? तो बिल्कुल सही आपका डी आपका सही है। ठीक है, 18, ठीक है, 18 भारतीय भाषाओं, 18 भारतीय भाषाओं, ठीक है, 18 भारतीय भाषाओं के पत्रकारों को सम्मानित किया गया था, जिसमें बहुभाषा, ठीक है, बहुभाषी, ठीक है, बहुभाषी आपका जो है कौन? तो हिंदुस्तान, हिंदुस्तान समाचार एजेंसी, ठीक है, के द्वारा हिंदी दिवस के अवसर पर ये जो है हिंदी भारतीय भाषा दिवस के रूप में इन सभी को अवार्ड मिला है और इन सभी को तो मिला ही है और 18 भारतीय भाषाओं को मिला है। D is a right answer. ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है, कोई डाउट हो तो कमेंट में पूछ भी सकते हैं, बता भी सकते हैं, जैसे कि आप लोग सजेस्ट करते हैं। ठीक है, ठीक है, निम्नलिखित में से किसे जन्मदिन को चिन्हित करने के लिए भारत में प्रतिवर्ष 15 सितंबर को इंजीनियर दिवस मनाया जाता है? ठीक है, तो A sir E Sreedharan, B Shri आ, sir Satish Dhawan, C sir Mokshagundam Visvesvaraya और डी सर वर्गीस कुरियन। क्या इसका आंसर सही होगा? ठीक है, और सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की याद में जो है इंजीनियर डे मनाया जाता है 15 सितंबर को, इसको भी ध्यान में रखिएगा। और उन्होंने जो है भारत में बांध, जलाशय और जल विद्युत परियोजना के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ठीक है, और कर्नाटका में याद होगा आपको कि कर्नाटका में, ठीक है, कर्नाटका में कृष्ण, कृष्ण, ठीक है, कृष्ण राजा, कृष्ण राजा सागर बांध, कृष्ण राजा सागर बांध, ठीक है, बांध, और यहां पे जो है इन्होंने हैदराबाद, हैदराबाद में इन दोनों जगहों पे, हैदराबाद में बाढ़ सुरक्षा प्रणाली सिस्टम की इन्होंने जो है शुरुआत की थी, इन्होंने बनाया था। ठीक है, सी आंसर आपका जो सही है सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया। ठीक है, C is a right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान दीजिएगा कि सितंबर 2023 में भारत किस स्थान पर वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस के 14वें संस्करण का आयोजन किया गया था? Option A Mumbai, B Wayanad, C Trichy और डी पुणे। ठीक है, कहां पे किया गया था वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस के ये 14वें संस्करण को? तो ये आपको जो है कहां पे किया गया था, 3 दिवसीय था। तो सबसे पहले किस मंत्रालय के द्वारा किया गया था? मंत्रालय, बेटा मंत्रालय आपको मालूम होना चाहिए। तो मंत्रालय आपका क्या था? वाणिज्य, वाणिज्य उद्योग, वाणिज्य उद्योग मंत्रालय के द्वारा इसको आयोजित किया गया था। ठीक है, स्पाइस, ठीक है, स्पाइस, स्पाइस बोर्ड इंडिया, ठीक है, बोर्ड इंडिया के द्वारा इसको स्थापित किया गया था। ठीक है, ये सही है। और यहाँ पे निर्यातक मंच के साथ मिलकर इन्होंने काम किया और ये जो है आपका मुंबई में स्टार्ट हुआ, नवी मुंबई में।
ठीक है, नबी मुंबई में स्टार्ट हुआ। आंसर ये आपका सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, कोई डाउट हो आप पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन 35 नंबर, ठीक है, कि हाल ही में चर्चे में रहे रोशा हसन नहा नामक त्योहार किस धर्म के नव वर्ष को चिन्हित करता है? ऑप्शन ए पारसी, बी यहूदी, सी ईसाई, डी मुस्लिम। क्या आंसर सही होगा? जल्दी से बताएं। ठीक है, बिल्कुल सही, बी आंसर आपका सही है, यहूदी। ठीक है, और यहूदी ने जो है धर्म में विश्वास करने वाले लोगों के एक प्रमुख त्योहार है और ये नव वर्ष के रूप में मनाया जाता है। और ये जो है रोसा हसन, ठीक है, ये आपका जो है इस वर्ष पंद्रह हाँ पंद्रह सितंबर, ठीक है, पंद्रह सितंबर को, को सूर्यास्त, ठीक है, सूर्यास्त से शुरू हुआ, सूर्यास्त से इस नव वर्ष की इनकी शुरुआत हुई। ठीक है, और ये कब तक चला? सत्रह सितंबर, सत्रह सितंबर को सूर्यास्त पर, सत्रह सितंबर को सूर्यास्त पर ये नववर्ष की समाप्ति हुई, समाप्त हुआ। ठीक है, तो ये सारी चीजें जो यूनिक यूनिक चीजें हैं पेपर में पूछ ही लिया जाता है। ठीक है, बी आंसर आपका सही है। ठीक है, अगले योजना की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, पोंजी योजना इस संदर्भ में आपको बताना है, दो स्टेटमेंट है, क्या सही है। ठीक है, ये कहता है कि पहला स्टेटमेंट कहता है एक प्रकार के निवेश धोखाधड़ी है जो कि निवेशकों को कम या बिना किसी जोखिम के उच्च रिटर्न का वादा करती है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि ये इस प्रकार की योजना भारतीय प्रतिभूति यानी कि और विनिमय बोर्ड सेबी के नियामक दायरे में आती है। और कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है? ऑप्शन ए केवल दो, ऑप्शन बी एक दो दोनों सही, और सी ना तो एक ना ही दो, और डी केवल एक सही है। तो क्या सही होगा? ठीक है, तो ये काफी चर्चे में भी था। ठीक है, पोंजी स्कीम, ठीक है, तो इसमें जो है दो लाख निवेशकों के साथ, कितने? दो लाख निवेशकों के साथ, निवेशकों के साथ, ठीक है, इसमें जो है एक हजार करोड़, एक हजार करोड़ रुपए की पोंजी स्कीम में कथित संकलित को लेकर के एक अभिनेता को जांच का सामना करना पड़ा था। और पोंजी स्कीम एक प्रकार के निवेश धोखाधड़ी है जो कि निवेशकों को कम या बिना किसी जोखिम के उच्च रिटर्न का वादा करता है। तो यहां पे क्या उच्च रिटर्न, ठीक है, उच्च रिटर्न की बात कर रहा है। ठीक है, तो उच्च रिटर्न नहीं, यहां पे आपका जो है कम, ठीक है, यहां पे कम या बिना किसी, कम या बिना किसी, कम या बिना किसी ठीक है, कम या बिना किसी रिटर्न का वादा करती है, वादा करती है। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, दूसरा आपका स्टेटमेंट केवल ठीक है सही है। तो इस हिसाब से आ, पहला स्टेटमेंट आपका सही है। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखिए, कम या बिना किसी निवेश का बाधा का। ठीक है, और आपको यह भी बताऊं कि दूसरा जो स्टेटमेंट है सेबी के द्वारा, ठीक है, तो ये इन्वेस्टमेंट ऑपरेशन है जो कि नए निवेशकों से प्राप्त धन से पुराने निवेशकों को रिटर्न करता है। ठीक है, और इसको जो है इतालवी व्यवसाय चार्ल्स पोंजी के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने 1920 के दशक में ऐसी योजना बनाई थी। ठीक है, चार्ल्स चार्ल्स ठीक है पोंजी के नाम पर इस योजना का नाम रखा गया और 1920 में, ठीक है, 1920 के दशक से चल रहा है। ठीक है, दूसरा आपका गलत है। ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 37, ध्यान से दीजिएगा आंसर इसका कि विश्व ओजोन दिवस, ठीक है, प्रतिवर्ष 16 सितंबर को क्योटो प्रोटोकॉल के हस्ताक्षर करने की याद में मनाया जाता है। ठीक है, और बी दूसरा स्टेटमेंट 2023 में इस दिवस का विषय समताप मंडल का संरक्षण है। ऑप्शन ए कहता है कि केवल एक सही है, बी कहता है ना तो एक ना ही दो, सी कहता है केवल दो, और डी कहता है दोनों ही सही है। क्या इसका आंसर सही होगा? क्या सही होगा कि कौन सा सही है? ठीक है, ठीक है, तो इसमें छोटे छोटे उससे भी आंसर गलत हो जाता है। तो क्योटो प्रोटोकॉल के उस पे जो है ये गलत है। ठीक है, इसका जो प्रोटोकॉल जो, जो आया था उसमें आया था आपका मैंड्रिल, मैंड्रियल, ठीक है, मैं इसको विशेष से बताता हूं। इसमें जो है है ना, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर साइन करने की याद में मनाया जाता है। और इस संधि जो है उन्नीस सौ सत्तासी में 16 सितंबर के दिन ही लागू किया गया था। और विश्व ओजोन दिवस जो है इसका विशेष थीम क्या है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत को ठीक करना और जलवायु परिवर्तन को कम करना। तो इसलिए आपका दोनों स्टेटमेंट गलत था, बी आपका आंसर सही हो जाता। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान से देखिएगा। ठीक है, कि हाल ही में यानी कि 12 दिसंबर 2023 को पंजाब के मुख्यमंत्री ने फिरोजपुर में सारागढ़ी युद्ध स्मारक की आधारशिला रखी। ये युद्ध कौन से साल में हुई थी? ऑप्शन ए 12 सितंबर 1816, बी 12 सितंबर 1843, सी 12 सितंबर अठारह सौ संतानवे, 97, ठीक है, और डी आपका जो है 12 सितंबर 1911। क्या आंसर सही होगा बताइए? तो ये जो है 12 सितंबर अठारह सौ सत्तानवे को हुआ था, जिसमें सारागढ़ी युद्ध स्मारक की आधारशिला इसके आधार पर रखी गई थी। और इसमें जो है इस स्मारक में उन 21 बहादुर, 21 बहादुर, ठीक है, 21 बहादुर सिख, सिख योद्धाओं को, ठीक है, योद्धाओं को समर्पित है। 21 सिख योद्धाओं को समर्पित है, ठीक है, समर्पित है। और एक अब 12 सितंबर अठारह सौ सत्तानवे को जो है सारागढ़ी के इतिहास में लड़ाई में ये शहादत इन्होंने प्राप्त की थी। तो सी आंसर आपका सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ध्यान से देखिएगा कि अंतरराष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस के संदर्भ में, ठीक है, इसको जो है प्रतिवर्ष 15 हाँ सितंबर को मनाया जाता है। और दूसरा स्टेटमेंट आपका जो है 2023 में इस दिवस की थीम जो है इंपावरिंग द नेक्स्ट जनरेशन। आपको बताना है दोनों स्टेटमेंट में कौन सा सही है, जल्दी से बताइए। पहला स्टेटमेंट ना तो एक ना ही दो, और दूसरा कहता है केवल एक, दूसरा स्टेटमेंट केवल एक दूसरा ऑप्शन, और सी ऑप्शन जो है कहता है केवल दो, और डी कहता है ना तो एक ना ही दो। ठीक है, कब मनाता है बताइए? ठीक है, बिल्कुल सही, दोनों स्टेटमेंट आपका सही है। D answer is right answer, ध्यान से दीजिएगा। अगला क्वेश्चन, ठीक है, बताना है कि हाल ही में किस यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल का शांति निकेतन, बी होयसल के पवित्र मंदिर समूह, या उपरोक्त में दोनों, या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्या इसका आंसर सही होगा बताइए? बिल्कुल, इन दोनों को शामिल किया गया है। ठीक है, सी इज राइट आंसर। इनके बारे में कुछ विशेष इंफॉर्मेशन आप सभी के साथ साझा कर लूं कि पश्चिम बंगाल के बीरभूमि जिले में शांति निकेतन को यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। ठीक है, और इसको जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर के पिता जो है महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर ने 1921 में इसकी स्थापना की थी। ठीक है, तो शांति निकेतन की स्थापना कब? 1901 में हुआ था। ठीक है, 1901 में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी ध्यान में रखना है। और ये प्राचीन भारतीय परंपराओं पर आधारित एक आवासीय विद्यालय और कला केंद्र है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। और ठीक है, और इसमें जो है शा-, शांति निकेतन एक वैश्विक विश्वविद्यालय के रूप में कब इसकी स्थापना हुई? तो विश्वविद्यालय के रूप में इसकी स्थापना 1921 में हुई। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, C is a right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, कोई डाउट हो तो पूछते रहिएगा कि international organisation of legal metrology, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। International organisation of legal metrology के संदर्भ में आपको बताना है कि इस संगठन की शुरुआत जो है 1955 में एक कानूनी मेट्रोलॉजी प्रक्रियाओं के वैश्विक सामंजस्य को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया था। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि भारत इस संगठन का सदस्य नहीं है। दो स्टेटमेंट है और दो स्टेटमेंट आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो ये कहता है कि उपरोक्त में से कौन सा सही है। तो पहला कहता है कि केवल एक सही है, दूसरा स्टेटमेंट कहता है बी कि ना तो एक ना ही दो, सी कहता है कि केवल दो और डी कहता है एक दो दोनों सही है। तो बताइए इसका आंसर क्या सही होगा, क्या इसका आंसर सही होगा? ठीक है, आ, इसका पहला आंसर आपका सही है, पहला स्टेटमेंट सही है और इसमें भारत इस संगठन का सदस्य है, तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो गया। भारत इस संगठन का सदस्य है और भारत पहले से ही इसमें शामिल है, जिसमें 12 देशों को हासिल है, यह अधिकार 12 देशों को हासिल है। ठीक है, 12 देशों को, 12 देशों को जो है international organisation of legal metrology का अधिकार हासिल है। ठीक है, 12 देशों को यह अधिकार अधिकार हासिल है। ठीक है, और इसमें ये जो है भारत का सदस्य रहा है। ठीक है, international organisation of legal metrology Bharat इसका सदस्य है। ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा, इसलिए आपका दूसरा इसी वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो गया। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान दीजिएगा। ठीक है, सितंबर 2023 में किस स्थान पर अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन और प्रदर्शनी केंद्र यशोभूमि का उद्घाटन किया गया था? यशोभूमि भूमि ए वाराणसी यूपी में है, बी द्वारका जो कि गुजरात में है, सी आपका इंदौर एमपी में है और Gaya, Gaya in the sense Bihar. ठीक है, जानते होंगे कहां पे है और किसके द्वारा, तो याद होगा कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो है, है ना, ये द्वारका में आ, जो है अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन और प्रदर्शनी केंद्र यशोभूमि को राष्ट्र को इन्होंने समर्पित किया था। तो बी आपका आंसर सही हो जाएगा। और यशोभूमि दुनिया में सबसे बड़े सम्मेलन और प्रदर्शन स्थलों में से एक है। इसमें जो है यशोभूमि में आपको जो है पचहत्तर आपका जो है तिहत्तर हजार, ठीक है, तिहत्तर हजार वर्ग मीटर से अधिक, तिहत्तर हजार वर्ग मीटर से अधिक, मीटर से अधिक, वर्ग मीटर से अधिक क्षेत्र में, क्षेत्र में बने, बने कन्वेंशन सेंटर।
कन्वेंशन कन्वेंशन सेंटर में 15, ठीक है, कन्वेंशन रूम है, 15 कन्वेंशन रूम है, ठीक है। तो बी आंसर आपका सही है, ठीक है बेटा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 43 कि हाल ही में किस देश की संस्था ने एजेंसी नेशनल देश रेजिस्टेंस ने अनुमोदित सीमा से अधिक विकिरण उत्सर्जन के कारण एप्पल के आईफोन 12 की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया था? Option A France, B Portugal, C Britain या डी स्पेन। क्या इसका आंसर सही होगा? जल्दी से बताएं क्या इसका आंसर सही होगा। बिल्कुल याद होगा आपको कि सितंबर 2023 में, है ना, विकिरण निगरानी संस्थान जो है एप्पल के आईफोन 12 की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया था, क्योंकि यूरोपीय विकिरण जोखिम सीमा से अधिक थी, ठीक है। और ये जो है आपका, ये आपका आंसर सही है, फ्रांस ने इस पर जो है रोक लगा दिया था, ठीक है। इस स्मार्टफोन से जो है पैदा होने वाले जो है बीमारी वगैरह इन सभी जोखिम की वजह से इसको लगा दिया था और ये आंसर आपका सही है। क्वेश्चन नंबर 44 ध्यान से देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस देश की पुरुष टीम एशिया कप 2023 की विजेता रही है? Option A Pakistan, B Sri Lanka, C Bharat और डी बांग्लादेश। क्या इसका आंसर सही रहेगा? एशिया कप 2023 कब खेला गया था? तो ये आपको जो है 17 सितंबर 2023 को खेला गया था, ठीक है। कहां पे? तो ये कोलंबो में खेला गया था, ठीक है, कोलंबो में खेला गया था, ठीक है, कोलंबो में खेला गया था और श्रीलंका को 10 विकेट से हरा करके भारत ने जीता था, ठीक है। बी आंसर आपका, हाँ सॉरी सी आंसर आपका सही है, ठीक है। आ, जीता और हराया, हारा, ठीक है, जीता भारत और हारा श्रीलंका, ठीक है। कितने विकेट, कितने विकेट से? 10 विकेट से, ठीक है, 10 विकेट से जीता था। C is right answer. Question number 45 Time पत्रिका से संबंधित है, ध्यान से देखिएगा कि टाइम पत्रिका की द वर्ल्ड्स बेस्ट कंपनीज ने 2023 के संदर्भ में आपको बताना है क्या इसका सही है, ठीक है। पहला ऑप्शन, पहला जो स्टेटमेंट है, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड इस सूची में शीर्ष 100 रैंकिंग में जगह बनाने वाली एकमात्र भारतीय कंपनी है, ठीक है। दूसरा कहता है स्टेटमेंट कि गूगल की मालिकाना हक वाली कंपनी।
अल अल्फाबेट ने जो है इस सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। आपको बताना है कि दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। ठीक है, केवल एक या ऑप्शन बी ना तो एक ना ही दो, ऑप्शन सी केवल दो, ऑप्शन डी ना एक और दो दोनों ही नहीं। क्या इसका आंसर सही होगा? बताइए क्या इसका आंसर सही होगा? बिल्कुल बी आंसर, दोनों ही स्टेटमेंट आपका गलत है, नहीं होगा। ठीक है, बी आंसर सही होगा। क्या इसका इंफॉर्मेशन है थोड़ा सा देख लेते हैं कि बेंगलोर स्थित आईटी सेवा प्रदान करने वाले जो इन्फोसिस टाइम पत्रिका द वर्ल्ड बेस्ट कंपनी 2023 की सूची में अगर हम टॉप 100 की बात करें तो जगह बनाने वाली जो एकमात्र कंपनी है जिसमें 88.38 प्रभावशाली सामग्री स्कोर के साथ वो और वे जो है चौसठवें स्थान पर है। और इन्फोसिस जो स्थिरता के मामले में 135 में कर्मचारी की संतुष्टि के मामले 123 स्थान पर है। अगर हम मैं वर्ल्ड की तो, आ, आ, जो टॉप चार कंपनियां हैं जिसमें माइक्रोसॉफ्ट है आपका, एप्पल है, ठीक है, गूगल की मालिकाना हक वाली कंपनी जो है अल्फेड और फेसबुक के मालिकाना हक वाली जो है कंपनी मेट मेटा, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। और इन्फोसिस के अलावा सात और भारतीय कंपनियां इन टॉप में 750 कंपनियों की लिस्ट में जगह मिली है। दिग्गज आईटी कंपनी जो है विप्रो ने जो है इस लिस्ट में एक सौ चौहत्तरवां स्थान इन्होंने हासिल की है। तो बी आंसर आपका सही है इस हिसाब से। ठीक है, आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 46 की विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है? तीन जनवरी को, छह जून को, या फिर पंद्रह जुलाई को, या अठारह दिसंबर को। ठीक है, ये वैश्विक पहल है जो कि बांस के अविश्वसनीय महत्व पर प्रकाश डालती है। ठीक है, हाँ, पौधा जिसे अक्सर ग्रीन गोल्ड कहा जाता है। ठीक है, हाँ, बांस को जो है इसको जो है ग्रीन, ठीक है, ग्रीन गोल्ड कहा जाता है। ठीक है, ग्रीन गोल्ड के नाम से भी इसको जाना जाता है बांस को, इसको भी ध्यान में रखिएगा। और ये जो है सतत विकास, गरीबी उन्मूलन, इन्वायरमेंट संरक्षण, संस्कृति संरक्षण में अपार क्षमता रखती है। ठीक है, और ये जो है आपका, ये जो है आपका आ, 2009 में, ठीक है, 2009, ठीक है, में जो है थाईलैंड, थाईलैंड से, ठीक है, विश्व बांस दिवस, विश्व बांस दिवस मनाने की पहल शुरू किया गया था। और वो भी कब? तो 18 सितंबर को। डी इज राइट आंसर. ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। आप सभी के सामने मैचिंग है, ध्यान से देखिएगा क्या इसका आंसर सही होगा। ठीक है, सूची एक में कहता है कि भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के अंतर्गत जी ट्वेंटी फ्रेमवर्क कार्यकारी समूह के बैठक की सूची, और बी में उसका स्थान बताया है। ठीक है, पहली जो सम्मेलन है जी ट्वेंटी कहां पे हुई थी ये बताना, दूसरी और तीसरी और चौथी। ठीक है, तो ठीक है बताइए क्या आंसर इसका सही होगा। पहला चेन्नई में हुआ, दूसरा कोची, तीसरा इंदौर या चौथा रायपुर। क्या इसका आंसर सही होगा? ये इज राइट आंसर। ठीक है, यानी कि पहली मीटिंग कहां पे हुई? इंदौर हुई, पहली मीटिंग इंदौर हुई। ठीक है, दूसरी मीटिंग कहां पे हुई? चेन्नई, दूसरी चेन्नई हुई। और तीसरी कहां पे हुई? तीसरी हुई आपकी कोची। और चौथी कहां पे हुई? तो चौथी मीटिंग जो है, अंतिम मीटिंग जिसे हम कहते हैं छत्तीसगढ़ रायपुर। इस हिसाब से पहला हमारा सही था, ये आंसर इज राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान से देखिएगा कि सितंबर 2023 में राज्यसभा के सभापति या उप राष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के द्वारा सदन में आठ पीठसीन सदस्यों की सूची में कितनी महिला सद... हाँ सांसदों को सम्मिलित किया गया था? ऑप्शन ए दो, बी चार, छह सी और डी आठ। ठीक है, कितने को? तो ध्यान में रखिएगा चार लोगों को शामिल किया था। B is right answer. कुछ विशेष बातें आप सभी के साथ शेयर करता हूं कि सितंबर 2023 में जो है उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति उन्होंने जो है 50% महिला को जो है संसदों में स्थान दिया था, जिसमें इनमें महिलाओं संसदों में जो है भारतीय जनता पार्टी की कांता करदम, सुमित्रा वाल्मीकि और चंद्रा प्रभा को और बीजू जनता दल की ममता महंत को इसमें शामिल किया था। इसलिए बी आंसर आपका सही है। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान दीजिएगा कि हाल ही में निम्नलिखित में से किसे जो है ऑपरेशन सजग सजग का आयोजन किया था? Option A national disaster response force, B सुरक्षा बल या सी भारतीय तटरक्षक और सी केंद्रीय जांच ब्यूरो। क्या इसका आंसर होगा? ऑपरेशन सजग। ठीक है, क्या किसके लिए किया गया था? तो तटीय सुरक्षा बढ़ाने वाले सभी हितधारकों के शामिल करने के लिए इसको संचालित किया गया एक अभ्यास था, क्योंकि आपको जो है भारतीय तटरक्षक के द्वारा इसको जो है इसको जो है 18 सितंबर 2023 को किया गया था। ठीक है, सी आंसर आपका सही है। ठीक है, पश्चिमी समुद्री तट पर इस अभ्यास को किया गया था। ठीक है, और आज का अंतिम क्वेश्चन आप सभी के सामने ध्यान दीजिएगा। ठीक है, कि सितंबर 2023 में वित्तीय मंत्री निर्मला सीतारमण ने पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत कारीगरों को दिए जाने वाले ऋण पर कितने प्रतिशत की सब्सिडी दे, देने की जो है घोषणा करी थी? एक आठ प्रतिशत, बी बारह प्रतिशत, सी पंद्रह प्रतिशत या डी बीस प्रतिशत।
जल्दी से बताएं। तो मैं बता दूं कि ये आज का अंतिम क्वेश्चन है और ये आंसर आपका आठ प्रतिशत सही है। कुछ विशेष बातें, तो सितंबर 2023 में वित्त मंत्रालय ने भारतीय जीवन बीमा बीमा निगम ने जो एजेंटों को ग्रेजुएटी की सीमा तीन लाख से बढ़ाकर इनकी पांच लाख रुपए कर दी थी। इसके अलावा एलआईसी कर्मचारियों के परिजनों के कल्याण के लिए तीस प्रतिशत की एक समान दर पर परिवार की पेंशन को मंजूरी दी थी। और सितंबर 2023 में ही वित्तीय मंत्रालय जो है मंत्री हैं निर्मला सीतारमण जी ने कहा था कि सरकार प्रधानमंत्री जो नरेंद्र मोदी हैं उनके द्वारा शुरू की गई पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत कारीगरों को दिए जाने वाले जो लोन है वो आठ प्रतिशत तक की सब्सिडी यहां पे दिया जाएगा। तो ये आज का बेटा हम लोगों का आज का क्वेश्चन था। इफ एनी कोई डाउट हो तो आप अपने डाउट को कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हमने जो आज आप सभी के साथ एमसीक्यू डिस्कस किया जो कि आपको काफी महत्वपूर्ण है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इफ एनी कोई डाउट हो तो आप अपने डाउट को कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। ठीक है बेटे, हम मिलते हैं कल के नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।